So hello viewers, welcome once again and today we're gonna explain the movie called The Yin-Yang Master Dream of Eternity और इस मूवी को IMDb ने 6.5 आउट ऑफ 10 की रेटिंग दी है। So guys without wasting your time bring your snacks and let's begin the explanation. तो मूवी के स्टार्टिंग में हमें एक बच्चे को देखते हैं और वो बच्चा एक मैजिक स्पेल की प्रैक्टिस कर रहा होता है जिसका नाम Qing Ming है। लेकिन हर बार की तरह इस बार भी वो इस मैजिक को नहीं कर पाता। Qing Ming के मास्टर उसे बार बार उस स्पेल को करने को बोलते हैं, जिस पर Qing Ming अपने मास्टर से कहता है कि ये स्पेल मुझसे नहीं हो पाएगा। इसी बात पर Qing Ming के मास्टर उनसे कहते हैं कि तुम अपनी जिंदगी के एक ऐसे इंसान के बारे में सोचो जिसे तुम कभी भी खोना नहीं चाहते और उसे प्रोटेक्ट करना चाहते हो। जिस पर Qing Ming कहता है, हाँ मैं अपने मॉम को कभी भी खोना नहीं चाहता और मैं हमेशा उन्हें प्रोटेक्ट करना चाहता हूँ। फिर Qing Ming स्पेल की प्रैक्टिस करते करते बड़ा हो जाता है, लेकिन इतने साल गुजरने के बाद भी जब वो स्पेल नहीं कर पाता तो वो अपने मास्टर से कहता है कि मुझे इस प्रोटेक्शन स्पेल की जगह टेलीपोर्ट स्पेल की प्रैक्टिस करनी चाहिए। मास्टर Qing Ming के टेलीपोर्ट स्पेल को चेक करने के लिए उस पर अटैक करते हैं, लेकिन Qing Ming बड़े आसानी से उसे टेलीपोर्ट करके दूसरी जगह भेज देता है। यहाँ पर मास्टर जान जाते हैं कि Qing Ming इस स्पेल में वेल ट्रेंड हो चुका है। फिर मास्टर उसे बताते हैं कि किसी भी ताकतवर एनिमी को हराने के लिए सिर्फ टेलीपोर्ट स्पेल काफी नहीं होता, तुम्हें एक अच्छा मास्टर बनने के लिए प्रोटेक्शन स्पेल का आना भी बहुत जरूरी है। अभी ये दोनों आपस में बात कर ही रहे होते हैं कि उस जगह की प्रोटेक्शन वॉल टूटने लगती है और मास्टर समझ जाते हैं कि ये डीमन स्नेक है। इस स्नेक को देखकर मास्टर Qing Ming को किसी दूसरी डायरेक्शन में टेलीपोर्ट कर देते हैं और इसके बाद वो तीन अलग-अलग कार्ड पर अपने ब्लड को लगाते हैं और उसे ऊपर आसमान में उछाल देते हैं और तभी वहां पर तीन गार्डियन स्पिरिट उनकी मदद के लिए वहां आ जाते हैं। ये गार्डियन स्पिरिट मास्टर के सर्वेंट है जो अपने मास्टर के लिए कुछ भी कर सकते हैं और ये तीनों सर्वेंट एक अच्छे डीमंस भी थे। फिर उनमें से दो गार्डियन स्पिरिट उस प्रोटेक्टिव वॉल को अपनी पूरी पावर का यूज करके उस वॉल को टूटने से बचाने की कोशिश करते हैं और एक गार्डियन स्पिरिट उस मास्टर को प्रोटेक्ट करते हैं, लेकिन वो लोग कमजोर पड़ने लगते हैं और वो प्रोटेक्टिव वॉल टूट जाती है। और तभी उस वाल के पीछे से एक बहुत ही बड़ा जायंट सा डीमन स्नेक सामने आता है, जिसके बाद Qing Ming बाकी सारे स्टूडेंट को लेकर अपने मास्टर को सपोर्ट करने के लिए पहुंच जाता है। वो डीमन स्नेक उन सभी पर हमला करने ही वाला होता है कि मास्टर सभी स्टूडेंट से कहते हैं कि वो प्रोटेक्शन स्पेल का यूज करे ताकि किसी को भी कोई इंजरी ना हो। सारे स्टूडेंट प्रोटेक्शन स्पेल यूज करने लगते हैं, लेकिन Qing Ming को प्रोटेक्शन स्पेल नहीं आता और वो टेलीपोर्ट स्पेल यूज करने लगता है। फिर वो डीमन स्नेक सभी के ऊपर अपने टंग से बुलेट जैसी जहरीली चीज से उन लोगों पर अटैक करने लगता है। मास्टर Qing Ming को तो अपने प्रोटेक्शन स्पेल से बचा लेते हैं, लेकिन वो खुद उस बुलेट जैसी जहरीली चीज से बहुत ही बुरी तरह इंजर्ड हो जाते हैं। और फिर तभी एक गार्डियन स्पिरिट खुद को सैक्रिफाइस करते हुए डीमन स्नेक के अंदर घुसकर उसे मार देता है।
और एक गार्डियन स्पिरिट उस वाल को फिर से बंद कर देता है और Qing Ming के मास्टर के बॉडी में उस डीमन स्नेक का जहर धीरे धीरे फैलने लगता है और वो मास्टर मरने से पहले Qing Ming को उस डीमन स्नेक की सच्चाई बताते हैं। वो बताते हैं, आज से 300 साल पहले इंसानों के ही लालच की वजह से ये डीमन स्नेक पैदा हुआ था और फिर इस डीमन स्नेक को डिस्ट्रॉय करने के लिए चार मास्टर सामने आए थे और चारों मास्टर ने एक साथ मिलकर उस स्नेक को इंपेरियल सिटी में कैद कर दिया था। चारों मास्टर में से एक मैं भी था, जिसके बाद उस स्नेक की सोल को इंपेरियल की क्वीन ने अपने अंदर कैद कर लिया और इंपेरियल सिटी की क्वीन की प्रोटेक्शन चार स्टोन गार्डियन करते हैं और वो सारे गार्डियन स्टैचू के शक्ल में अभी भी सोए हुए हैं और वो statue white tiger, azure dragon, vermilion bird और ब्लैक टर्टल के शकल में है। और जब भी ये डीमन स्नेक वहां से आजाद होने की कोशिश करेगा तो चारों मास्टर को प्रोटेक्शन स्टोन की मदद से उस स्टैचू को वापस से जगाना होगा। फिर सीन चेंज होती है और हम देखते हैं कि इंपेरियल सिटी की क्वीन काफी ज्यादा परेशान है क्योंकि उसे पता चल चुका है कि डीमन स्नेक फिर से जिंदा होने वाला है। और अब हम यहाँ Qing Ming को देखते हैं जो इंपेरियल सिटी में एक बोट से आ रहा है और वो अब मास्टर भी बन चुका है, लेकिन उसे प्रोटेक्शन स्पेल अभी तक नहीं आती। Qing Ming वहां जाते ही देखता है कि एक आदमी छत के ऊपर बहुत ही अच्छा फ्लूट बजा रहा है और वो अपने फ्लूट के धुन में खोया है। वो आदमी कोई और नहीं बल्कि एक मास्टर है जिनका नाम Boya है। तभी उन दोनों को पीपा की म्यूजिक सुनाई देती है। दरअसल पीपा एक चाइनीज म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट को कहा जाता है। वो दोनों समझ जाते हैं कि ये धुन एक ही डीमन की है और फिर वो दोनों उस धुन का पीछा करने लगते हैं। काफी देर पीछा करने के बाद वो डीमन उन्हें मिल ही जाता है। Boya उससे पूछता है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई इस पीपा को चुराने की, ये पीपा हमारे किंग की है। वो डीमन उन्हें बताता है कि जब उसकी लवर जिंदा थी तो वो उस महल में गाना गाया करती थी और वो अक्सर इसी धुन को बजाया करती थी। मुझे बस उसकी याद में ये धुन सुननी थी। लेकिन Boya को तो डीमन से सख्त नफरत था क्योंकि एक फॉक्स डीमन ने उसकी माँ को मार दिया था, जिसके बाद से वो अच्छा हो या बुरा, Boya सभी डीमन से नफरत करने लगा। Boya उस डीमन से कहता है कि डीमन कोई भी हो उसके अंदर फीलिंग्स नहीं होती और फिर Boya अपनी तीर निकालकर उसे मारने ही वाला था कि तभी मास्टर Qing Ming अपनी टेलीपोर्ट स्पेल को यूज करके उसे बचा लेता है। Qing Ming Boya को बताता है कि जरूरी नहीं कि सभी डीमंस बुरे ही हो, इसीलिए तुम इसे जाने दो। Boya उस डीमन को मारकर उससे पीपा छीनने के लिए आगे बढ़ता ही है कि Qing Ming उसे फिर से रोक लेता है और इस वजह से उन दोनों में लड़ाई शुरू हो जाती है। कभी Qing Ming Boya पर भारी पड़ रहा होता है तो कभी Boya Qing Ming पर। काफी देर फाइट करने के बाद Qing Ming इस फाइट को जीत जाता है।
जिस पर Boya Qing Ming से कहता है कि तुम बहुत ही घटिया आदमी हो, तुम एक डीमन का साथ दे रहे हो, और इतना कहकर वो वहाँ से चला जाता है। इसके बाद वो डीमन Qing Ming से कहता है कि मुझे आज तक किसी ने ये नहीं बोला कि एक डीमन के पास फीलिंग नहीं होती, और आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मेरी जान बचाई। वो डीमन Qing Ming से कहता है कि क्या आप हमें अपना सर्वेंट बना सकते हो, जिस पर Qing Ming उस डीमन से उसका नाम पूछता है। वो बताता है कि मेरा नाम किलिंग स्टोन है, और फिर अपने मैजिकल पावर से Qing Ming उसके जख्म को भर देता है और उसे अपना गार्डियन स्पिरिट बना लेता है। अब नेक्स्ट सीन में हमें ये पता चलता है कि क्वीन के महल में एक हेवन वर्शिप सेरेमनी होने वाली है और फिर चारों मास्टर यहाँ पर आते हैं। जब Boya उस महल में Qing Ming को देखता है तो वो उसके गर्दन पर अपनी तलवार रख देता है और कहता है, एक डीमन का साथ देने वाला आदमी यहाँ क्या कर रहा है। Qing Ming उसे कहता है कि मैं हेवन वर्शिप सेरेमनी में यहाँ आया हूँ। तभी वहाँ पर तीसरे मास्टर आती है जो कि एक लड़की है और उनका नाम लॉन्ग ये है। वो Boya को बताती है कि Qing Ming उस डीमन स्नेक से लड़ने वाले मास्टर में से एक है, जिसके बाद Boya अपनी तलवार नीचे कर लेता है और कहता है, काफी शर्म की बात है, तुम एक मास्टर हो और फिर भी डीमन का साथ देते हो। वो लोग आपस में बहस कर ही रहे थे कि तभी वहां पर चौथे मास्टर भी आ जाते हैं जिनका नाम सौ यू है। ये मास्टर बिल्कुल Qing Ming के मास्टर के जैसे दिखते थे, इसलिए Qing Ming उसे घूरने लगता है। वो उन दोनों से कहते हैं कि क्या तुम लोग लड़ना बंद करोगे? यहाँ पर हमारे ओल्ड मास्टर होंगरो रेस्ट कर रहे हैं जो कि काफी बीमार भी है और उन्हें तुम्हारी वजह से डिस्टरबेंस भी हो रही है, तो तुम लोग यहाँ से जाओ और अपने अपने कमरे में आराम करो। अंदर जाने से पहले मास्टर लॉन्ग यू अपने बैग से कुछ जुगनू निकालकर उड़ाती है, जिस पर मास्टर सोयू उनसे कहते हैं कि ये तुम क्या कर रही हो। तो वो बताती है कि मैं हर रोज ऐसा करती हूँ ताकि मैं सभी डीमन से सेफ रह सकूं। फिर शोयू उनसे कहता है कि तुम्हें ये करने की कोई जरूरत नहीं है, यहाँ डीमन से बचने के लिए ऑलरेडी एक प्रोटेक्शन सील्ड लगी हुई है, तुम लोग बेफिक्र होकर सो जाओ। अब सुबह होती है, सभी मास्टर एक जगह इकट्ठा होते हैं ताकि हेवन वर्शिप को शुरू किया जा सके। वो लोग ओल्ड मास्टर होंगरे का वेट कर रहे थे। तभी वहाँ पर इंपीरियल सिटी की प्रिंसेस आती है जो कि दिखने में काफी ज्यादा खूबसूरत है और वो कहती है कि क्या मास्टर होंगरो अभी तक नहीं आए। वो लोग आपस में बात कर ही रहे होते हैं, तभी वहां पर एक गार्ड भागता हुआ आता है और रोते रोते कहता है कि मास्टर होंगरो अब नहीं रहे। अब मास्टर की डेथ को लेकर प्रिंसेस क्वीन के पास डिस्कस करने जाती है। तभी उन लोगों को पता चलता है कि मास्टर होंगरो का मर्डर हुआ है और वो बहुत ही ज्यादा परेशान और गुस्से में होती है। यहाँ पर क्वीन उस सेरेमनी की सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी प्रिंसेस को दे देती है।
और साथ ही मास्टर होंगरो की डेथ का इन्वेस्टिगेशन करने का ऑर्डर देती है, क्योंकि उन्हें लगता है कि मास्टर होंगरो का मर्डर उन्हीं के किसी आदमियों ने किया है। फिर प्रिंसेस क्वीन के ऑर्डर को मानते हुए मास्टर होंगरो की जगह मास्टर सोयू को दे देती है। अब उस मास्टर का मर्डर किसने किया इस बात को जानने के लिए वो लोग एक रिचुअल करते हैं और कहते हैं ये मछलियां जिसकी तरफ इशारा करेगी वही मास्टर होंगरो का कातिल होगा। रिचुअल के दौरान वो सारी मछलियां मास्टर Qing Ming की तरफ इशारा करने लगती है, जिस पर Boya Qing Ming का साथ देते हुए उसे बचा लेता है। फिर Qing Ming अपनी सफाई देता है और कहता है कि मेरी बॉडी में किसी ने ये बर्ड्स को डाला है ताकि मर्डर का सारा ब्लेम मुझ पर आ जाए और वो कातिल बच जाए। फिर सारी मछलियां प्रिंसेस की तरफ ही इशारा करने लगती है, जिससे सभी मास्टर को ये लगता है कि ये रिचुअल सही से काम नहीं कर रहा है, क्योंकि उन लोगों को प्रिंसेस पर बहुत ही ज्यादा भरोसा था। नेक्स्ट सीन में Qing Ming और Boya को पता चलता है कि प्रिंसेस के ऊपर अर्थ वार्म की तरह दिखने वाला डीमन ने अटैक कर दिया है और वो बेहोश हो चुकी है, लेकिन Qing Ming सही वक्त पर पहुंचकर उसे बचा लेता है। अब जैसा कि सभी को मालूम चल चुका था कि वो डीमन स्नेक फिर से जिंदा होने वाला है, इसलिए चारों मास्टर उस गार्डियन स्पिरिट की स्टैचू को वापस से जिंदा करने जाते हैं और अपने अपने प्रोटेक्शन स्टोन को निकाल कर उसके अंदर डाल देते हैं। और तभी अचानक से इंपीरियल सिटी का प्रोटेक्शन शील्ड का कलर चेंज होने लगता है। Qing Ming और Boya समझ जाते हैं कि किसी डीमन ने उन पर फिर से अटैक किया है। तभी वो दोनों फौरन प्रिंसेस की रूम की तरफ भागते हैं, जहां पर वो लोग देखते हैं कि मास्टर सोयू मास्टर लोंगे से फाइट कर रहे हैं, क्योंकि उनका मानना था कि मास्टर लोंगे क्यों उनको मारना चाहती थी, लेकिन लोंगे इस बात से साफ इनकार कर देती है। Qing Ming लोंगे को सपोर्ट करता है और फिर चारों मास्टर आपस में ही फाइट करने लगते हैं। वो लोग आपस में फाइट कर ही रहे होते हैं कि वहाँ एक लंबे बालों वाला शैतान आ जाता है और वो अपने बालों से मास्टर लोंगिए के गले पर अटैक कर देता है। Qing Ming उसे बचाने के लिए वहां जाता है, लेकिन उसका कोई फायदा नहीं होता। यहाँ पर हमें ये पता चलता है कि मास्टर होंगरे का मर्डर इसी बाल वाले डीमन ने किया था। Qing Ming मास्टर लोंगियो से पूछता है कि तुमने ऐसा क्या देखा था जिससे ये लोग तुम्हें मारना चाहते हैं। वो प्रिंसेस का नाम लेती है और फिर मर जाती है। अब अगली सुबह Boya और Qing Ming एक दूसरे से मिलते हैं, जहां Qing Ming Boya को बताता है कि मुझे प्रिंसेस पर शक है, क्योंकि लोंगी ने मरने से पहले प्रिंसेस की तरफ इशारा किया था, जिस पर Boya Qing Ming से कहता है कि तुम शायद पागल हो चुके हो, तुम बिना किसी सबूत के प्रिंसेस पर ब्लेम कैसे कर सकते हो। फिर वो दोनों एक दूसरे के अगेंस्ट होकर अपनी अपनी इन्वेस्टिगेशन शुरू कर देते हैं। फिर Qing Ming Boya को वही चार गार्डियन वाला कार्ड उसे देता है, और कहता है कि अगर कभी भी जरूरत पड़े तो तुम मेरा नाम लेकर इस गार्डियन से हेल्प ले सकते हो, जिस पर Boya भी उसे एक बिल देता है और कहता है अगर तुम्हें भी कभी मेरी जरूरत पड़े तो हमें जरूर याद करना। उम्मीद करता हूँ तुम्हारा शक प्रिंसेस के लिए गलत साबित होगा। Boya इस बात पे काफी टाइम सोचने के बाद मास्टर सोयू के पास जाता है और उनसे कहता है कि मुझे तुम पर शक है, इसलिए तुम अपने सोर्ड से अपने हाथों को काट कर अपना ब्लड दिखाओ। तभी उसके पीछे से वो लंबे बालों वाला डीमन वहां से गुजरता है। नेक्स्ट सीन में जब Qing Ming अपने रूम में जाता है तो वो देखता है कि प्रिंसेस उसके सोर्ड को चुरा कर भाग रही है। ये वही सोर्ड है जो मास्टर ने Qing Ming को मरने से पहले उसे दिया था और इसी सोर्ड से उस डीमन स्नेक को मारा जा सकता था। Qing Ming प्रिंसेस से पूछता है कि आप इस सोर्ड को क्यों चुरा रही हो, बट इससे पहले प्रिंसेस Qing Ming को कुछ बताती, वहां हेयर डीमन आकर प्रिंसेस पर अटैक कर देती है और उसका गला काट देती है और वो वहीं मर जाती है। जब Qing Ming उस हेयर डीमन का पीछा करता है तो वो Qing Ming को बताती है कि वो उसकी जान लेने के लिए साठ सालों से इंतजार कर रही थी, क्योंकि मास्टर सोयो मुझे बहुत पसंद किया करते थे, लेकिन तभी अचानक उसने मुझे धोखा दे दिया और वो प्रिंसेस को लाइक करने लगे। फिर यहाँ पर हमें ये पता चलता है कि मास्टर लॉन्ग ये को उस दिन सोयू और प्रिंसेस के रिलेशनशिप के बारे में पता चल गया था और वो मरते वक्त Qing Ming को ये भी बताती है कि इम्प्रेस की क्वीन कोई और नहीं बल्कि प्रिंसेस ही है और वो डीमन स्नेक आज भी प्रिंसेस के अंदर कैद है। वो हेयर डीमन ने लॉन्गयू को इसलिए मारा था ताकि प्रिंसेस किसी और मास्टर के हाथों ना मारी जा सके। फिर वो हेयर डीमन वहां से गायब हो जाती है और वो Qing Ming के लिए एक फोटो छोड़कर जाती है, जिससे उसे ये पता चलता है कि सच में प्रिंसेस ही इम्प्रेस है। यहाँ पर हम देखते हैं कि इंपेरियल सिटी की क्वीन अपने सोल को प्रिंसेस के अंदर डाल देती है, जिससे कि वो वापस से जिंदा हो जाती है। अब Qing Ming समझ जाता है कि Boya की जान खतरे में है, वो उसे बचाने जाता है और वो अपने पावर से उसे बचा लेता है। फिर वो दोनों देखते हैं कि प्रिंसेस और मास्टर सोयू एक साथ खड़े हैं। Qing Ming प्रिंसेस से कहता है कि मैं जान चुका हूँ वो डीमन स्नेक तुम्हारे अंदर ही है, इसलिए तुम यहाँ से बाहर नहीं जा सकते। फिर प्रिंसेस बताती है कि जब वो डीमन स्नेक ने इंपेरियल सिटी पर हमला किया था तो चार मास्टर ने उस स्नेक को हरा दिया था, जिसके बाद द क्वीन यानी कि प्रिंसेस ने उस सांप को अपने इसके बाद से मैं इमॉर्टल हो गई थी और मेरी उम्र नहीं बढ़ी। प्रिंसेस को उस डीमन स्नेक को अपने अंदर कैद करने के लिए खुद को इंपेरियल सिटी में कैद रखना था। अब वो खुद भी महल से बाहर नहीं जा सकती थी। वो इतने सालों से महल में रह रहकर काफी उदास रहने लगी थी, जिसके बाद Qing Ming के मास्टर के आते ही प्रिंसेस का दिल लगने लगा। फिर हमें यहाँ पर यह भी पता चलता है कि Qing Ming के मास्टर वहाँ हमेशा नहीं रह सकते थे, इसलिए उन्हें वहाँ से जाना पड़ा था। लेकिन प्रिंसेस उदास ना हो इसलिए वो मास्टर उनको एक गार्डियन एंजल देते हैं जो बिल्कुल उनके जैसा दिखता था। वो गार्डियन एंजल कोई और नहीं बल्कि वो प्रीस्ट यानी कि मास्टर सोयू ही थे।
अब प्रिंसेस को यही लगता है कि सोयू ही वो मास्टर है और मास्टर ही गार्डियन एंजल है। अब कुछ अरसे के बाद सोयू प्रिंसेस से कहता है कि वो अब इमॉर्टल होना चाहता है, क्योंकि सोयू मास्टर जैसा लगता है, तो प्रिंसेस उसकी बात मान लेती है। फिर हम देखते हैं कि जैसे ही Qing Ming और Boya सोयू के ऊपर अटैक करने जाते हैं तो वो उन दोनों को टेलीपोर्ट करके एक कमरे में बंद कर देता है। Qing Ming तो टेलीपोर्ट स्पेल का यूज करके कमरे से बाहर आ जाता है, लेकिन Boya का कमरा धीरे-धीरे करके सैंड से भरने लगता है और वो मदद के लिए गार्डियन स्पिरिट का हेल्प लेता है और फिर तभी Qing Ming उसे खींच कर वहां से बाहर निकाल लेता है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि प्रिंसेस के पेट में काफी पेन हो रहा है और फिर उसे बहुत ज्यादा ब्लीडिंग होने लगती है और फिर वो उस डीमन स्नेक को जन्म देती है। डीमन स्नेक के पैदा होते ही जो कि उसे उस मास्टर ने दिया था, वो खुद ब खुद निकलकर उस स्नेक को मारने चला जाता है, लेकिन तभी सोयू उस सोर्ड को पकड़कर दूर फेंक देता है। मास्टर सोयू इमॉर्टल हो सके इसलिए वो उस स्नेक को निगल लेता है और देखते ही देखते वो एक बहुत ही बड़ा डीमन स्नेक बन जाता है। डीमन स्नेक को आते ही सारे गार्डियन स्पिरिट फिर से एक्टिव होने लगते हैं, लेकिन एक गार्डियन स्टोन एक्टिवेट नहीं होता जो कि उस बर्ड का था। ये बर्ड इसलिए एक्टिवेट नहीं हुआ था क्योंकि रिचुअल के दौरान मास्टर सोयू ने जानबूझकर उस मैजिकल स्टोन को उसके अंदर नहीं डाला था। वो भयानक सा दिखने वाला डीमन स्नेक पूरे इंपीरियल सिटी को तबाह करने लगता है। सोयू और प्रिंसेस उस स्नेक के ऊपर सवार होकर वहां से निकलने लगते हैं और फिर तभी सारे स्टैचू स्पिरिट वहां एक प्रोटेक्टिव वॉल बना देती है ताकि वो डीमन स्नेक वहां से बाहर ना जा सके। इंपीरियल सिटी को बचाया जा सके इसलिए Qing Ming अपने अपने तीनों गार्डियन स्पिरिट को कमांड देते हैं ताकि वो उस स्नेक को फिर से मारने में उनकी मदद कर सके। और तभी वहां पर तीन गार्डियन स्पिरिट आ जाते हैं, जिनमें से एक गार्डियन स्पिरिट वो था जिसे Boya शुरू में मारना चाहता था, जिसका नाम किलिंग स्टोन है, दूसरा मैड पेंटर है और तीसरा स्नो हाउंड। और फिर मैड पैंटर Qing Ming को प्रोटेक्ट करने के लिए एक वॉल बनाता है। स्नो हाउंड और किलिंग स्टोन स्नेक से लड़ने आगे बढ़ते हैं और फिर उन लोगों में खूब फाइट होती है। स्नो हाउंड उस स्नेक को आइस के किले से मारने की कोशिश करता है और किलिंग स्टोन अपने स्टिक से स्नेक की बॉडी को चीरता हुआ आगे बढ़ता है। जब सोयू देखता है कि वो लोग उस स्नेक पर काफी भारी पड़ रहे हैं तो वो खुद निकलकर सामने आता है ताकि वो उस स्पिरिट को मारकर वहां से बाहर निकल सके और दोनों स्पिरिट को खूब मारता है। बर्ड स्टैचू को वापस से जगाया जा सके इसलिए Boya उस पे अपना ब्लड लगा देता है और तभी वो स्टैचू वापस से जिंदा हो जाता है और उसकी सोल Boya के अंदर चली जाती है।
जिसके बाद Boya खुद एक स्पिरिट बर्ड बन जाता है। फिर Boya उस डीमन स्नेक से फाइट करने चला जाता है और फिर उन दोनों में खूब फाइट होनी शुरू हो जाती है। दूसरी तरफ Qing Ming प्रिंसेस के पास जाता है और उसे सब कुछ सच बता देता है कि सोयू वो मास्टर नहीं जो आप समझ रही है, वो सिर्फ एक गार्डियन एंजल है। Qing Ming अपने पावर से प्रिंसेस को आखिरी दफा अपने मास्टर से मिलवाता है। यहाँ वो मास्टर प्रिंसेस को सारी सच्चाई बताता है और फिर वो फना हो जाती है। प्रिंसेस समझ जाती है कि अब वो मास्टर इस दुनिया में नहीं रहे। इसके बाद Qing Ming और प्रिंसेस दोबारा इंपीरियल सिटी में जाते हैं, जहां पर Boya सोयू की लड़ाई चल रही होती है। यहाँ Qing Ming Boya को बताता है कि ये डीमन स्नेक सिर्फ उसी सोर्ड से मरेगा जो कि उसके मास्टर ने उसे दिया था। फिर Boya उस सोर्ड को लेकर स्नेक को मारने के लिए आगे बढ़ता है और तभी सोयू प्रोटेक्टिव स्पेल का यूज करके Boya को दूर फेंक देता है। जिसके बाद प्रिंसेस सोयू से कहती है कि अगर तुमने ये सब कुछ नहीं रोका तो मैं खुद को खत्म कर लूंगी, और वो ऐसा ही करती है। वो अपने गले को तलवार से काट लेती है जिससे कि वो मर जाती है। ये देखकर सोयू बहुत ही ज्यादा टूट जाता है क्योंकि वो काफी अरसे से प्रिंसेस के साथ था, इसलिए वो उससे काफी प्यार करने लगा था। प्रिंसेस के मरते ही वो स्नेक मरना शुरू हो जाता है और मरते मरते वो अपने टंग से Qing Ming के ऊपर बुलेट जैसी जहरीली चीज से फिर से अटैक करता है और इस बार उसे बचाने के लिए किलिंग स्टोन वहां आ जाता है और वो मर जाता है। सोयू Boya को मारने के लिए उसी सोर्ड को फेंक कर मारता है, लेकिन तभी Qing Ming बीच में आ जाता है और तभी उसका प्रोटेक्टिव स्पेल काम करने लगता है, जिसकी प्रैक्टिस वो बचपन से कर रहा था, क्योंकि उसके मास्टर ने उसे कहा था जब तुम सच्चे दिल से किसी को प्रोटेक्ट करना चाहोगे तो ये स्पेल जरूर काम करेगा। और फिर Qing Ming उसी सोर्ड से उस बदमाश सोयू को मार देता है और इसी के साथ इस मूवी की एंड हो जाती है। तो दोस्तों वैसे अगर आपको इस मूवी का सेकंड पार्ट का एक्सप्लेनेशन भी चाहिए तो मुझे नीचे comment बॉक्स में जरूर बताना, और अगर वीडियो पसंद आए।